Hello friends, Welcome back to my channel. Friends, ये जो प्लांट आप सुखा हुआ सद्दीख रहे है, ये मेरा कामिनी का प्लांट है. और ये ऐसा सुखा हुआ था कि मानो जैसे की बिल्कुल ये प्लांट सुख चुका हो, तो ये प्लांट में देखिया अब गुरोथ होनी स्टार्ट हुई है और इसके निव नीम लीफ्स जो है निकलने चालू हो गया है तो अक्सर स्प्रिंग में ऐसा ही होता है कि पतज़ड के बाद जैसे लगता है कि पेड़ सूख गया हो आपके प्लांट में सूखापन दिख जाती है और इस प्लांट की हालत देखर के आप समझ सकते हैं कि कैसा दिख रहा होगा सब्सक्राइब के बाद तो मैंने सोचा कि क्यों ना इस बारे में भी बता दिया जाए क्योंकि बहुत से लोगों को लगता है कि प्लांट जो है सूख चुके हैं तो ऐसे मैंने बहूत स अभी भी ये ना समझें कि ये प्लांट सूखने वाला है तो उसकी बस आप केर करते रहें तो कुछ दिनों में कुछ-कुछ प्लांट में होते हैं कि ग्रोध थोड़ी लेट होती है तो सूखा हुआ समझ करके और उसे उखारने की भूल कभी भी ना करें क्योंकि वो करती कर चुकी हूं तो मैंने सोचा कि ये दर्सकों को अपने बता ही देना चाहिए कि ऐसी भी हालत रहती है प्लांट्स की तो ये देखे ये जितनी भी मैंने कटिंग की थी नए नए ग्रोध होने स्टार्ट हो गया है अ इदेखे ये सारे प्लांट जो है कटिंग के बाद देखे नए ग्रोध होने चालू हो गया है फ़िए प्लांट जो है किस तरीके से दिख रहे है लेकिन इसमे ग्रोध हो है स्टार्ट हो गई यह गुड़ हल और मैंने इसका वीडियो भी बनाया हुए है कि कैसी कटिंग हुई थी पर देखिए इसमें ग्रोथ होने स्टार्ट हो गया है तो बस आपको यही करना है कि प्लांट जब पतियां जड़ जाती है या फिर आप कटिंग करते हैं तो उन प्ला हो जाए तो आप यही काम करते रहें बस और सुखा हुए समझ के यह गलती कभी भी ना करें यह था इस सारे प्लांट में ग्रोथ हो चुकी है ए तो विख इसारी कटिंग के बाद कैस तरीके से प्लांट किस तरीके से प्लांट दिखाई दे रहे हैं सारी नई लिफ्स जो है निकले हुई है तो फ्रेंड्स आप सब को ये छोटी सी जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करें शेयर करें और चैनल पर नए है अगर तो सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नौटिफिकेशन आप सब को जल से जल मिलती रहे तो मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और टापिक के साथ तब तक के लिए बाबाई थांक यू